आज हम सिल्वर निटिंग नीडल्स का आखरी हिस्सा कर रहे हैं सिल्वर कहते हैं चांदी को निटिंग नीडल्स कहते हैं बुनाई करने वाली सलाया तो आज हम देखेंगे के सना ने क्या सबक सीखा दादी was a kind and forgiving woman she hugged सना and said सना, what matters is that at least you have learned a lesson kind कहते हैं मेरबान को forgiving कहते हैं मौफ करने वाले को और हब कहते हैं गले लगाने को और learned a lesson at least कहते हैं बिल आखिर, आखिरकार और learned a lesson सबक सीखना तो दादी was a kind दादी जो है वो एक मिलबान और माफ करने वाली खातून थी woman कहते हैं खातून को he hugged सना, उन्होंने सना को गले लगाया और कहा सना, what matters? सना, जो चीज एहम है जिस मामला है वो ये है कि at least you have learned a lesson के आखिरकार तुमने एक सबक सीख लिया it is always better to tell the truth no matter how difficult it is always कहते हैं हमेशा better बेतरीन को कहते हैं the truth कहते हैं सचाई को और difficult, मुश्किल it is always better to tell the truth tell कहते हैं कहने को ये हमेशा से बेतर होता है कि सचाई बियान की जाए no matter how difficult it is no matter कितना भी कैसा भी मामला हो ये मुश्किल होता है नभी क्रीम से लियान ने अर्शाद फरमाया सच बोलने की आदत बनाओ क्यूंके सचाई नेकी की राह दिखाती है और नेकी जन्नत में ले जाती है हमेशा सच बोलो ताके तुमें कस्म खाने की जरूरत न पड़े इसलिए कहते हैं कि जोटा बन्दा हर बात पे कस्मे खाता है तो प्यारे बच्चों हमें सच हमेशा सच्चा सोदा बेचें अगर आप कारोबार करते हैं बड़े होके अगर आप जॉब करेंगे तो सच्चाई जो अपना काम दियानतदारी से करें क्योंके सच बोलने में ही दुनिया का भी भला है और आफरत का भी लेकिन हम किस तरह से सच बोलने पे काइम रह सकते हैं अगर हम अला की किताब से जुड़े ने हैं तो प्यारे बच्चों उर्दू पढ़ना सीख रहे हैं कुरान मजीद को तरजमे के साथ पढ़े हैं रोज की कमस कम पीन आयात नीडल्स कैन आलवेज बी रिप्लेस्ट बट आई हैव ओनली वन ग्रेंड़टर वू मैटर्स मोर तू मी एनिफिंग इन दा वर्ड नीडल्स कैते हैं बुनाई की सलायों को आलवेज बी रिप्लेस्ट रिप्लेस्ट का वतलब होता है तबदील बदल देना ग्रेंड़टर कैते हैं पोती या नवासी को और वर्ड कैते हैं दुनिया को तो दादी ने कहा कि सलायां तो हम बदल भी ली जा सकती है लेकिन मेरी तो सिरफ एक ही पोती है और मुझे दुनिया में किसी चीज से भी ज्यादा अपनी पोती की फिकर है From that day onwards सना realized the importance of truthfulness and the two best friends became closer than ever From कहते हैं से That day onwards उसके बाद Realized कहते हैं एहसास होना Importance एहमियत Truthfulness कहते हैं सचाई को and friends, दोस than ever पहले से की ज्यादा यानि उस दिन के बाद से सना ने एहसास किया कि सचाई का एहसास किया उसकी एहमियत उसे पता चली और उसके बाद से दोनों दोस्त पहले से भी एक दूसरे के ज्यादा करीब आ गई यानि वो और उसकी दादी अमा तो प्यारे मचे उमीद है आपको सबक पसंद आया होगा इस चैनल को सबस्क्राइब करें इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और इसके बाद हम मश्की सवालाद अगले में करेंगे